असलाम लेकुम आप सब कैसे हुमीद है आप सब अच्छे होंगे यह मेरा फर्स्ट लॉग है आप सब के साथ मैं अपने किद्नी डिसीज के बारे में और किद्नी ट्रांसपैंट के बारे में आप सब के साथ शेयर करना चाहती हूं मेरी दोनों किद्नी खराब हो चुकी थी और घर में किसी से भी मैच नहीं कर रही थी और ऐसा क्या हुआ कि आज हमें आप सब के साथ हूँ आईए इस पूरे वीडियो को देखिए मैं शैनास तंजेला अपने सपने पूरे करना चाहती थी पढ़ना चाहती थी और ये क्या मैं अपने जिन्दगी शुरू भी नहीं की थी कि मुझे पता चलता है कि मेरी डोनों किड्नी खराब हो चुकी है और मेरी कंडिशन बहुत जादा क्रिटिकल थी और बोडी में बहुत जादा पॉईजन फैल गया था और मेरा बचना मुश्किल था मेरी फैमिली ने मुझे अलग-अलग हॉस्पिटल लेके गए ट्रीप्मेंट के लिए लेकिन पॉईजन होने के कारण कुछ डॉक्टर्स ने कुछ बताया भी नहीं था कि ठीक होगा या नहीं जब एक मन्त के बाद मेरी कंडिशन स्टेबल हुई तब डॉक्टर ने छे महने का वक्त दिया कितनी ट्रांस्प्लैंट के लिए लेकिन कितनी ट्रांस्प्लैंट करवाएं भी तो कैसे कराएं क्योंकि घर में किसी से भी मेरी कितनी मैच नहीं कर रही थी और कही ना कही मैं अपनी जिन्दगी से हार मान रही थी फिर भी मुझे और मेरी फैमिली को अला ताला के पर पूरा भरुसा था कि मैं ठीक हो जाओंगी सिर्फ एक ही इंसान थे जो कि मेरी किड़नी उनसे मैच कर रही थी और वो है मेरी ग्रैंट फादर और उनकी जादा एज होने की वजह से हम सोचा भी नहीं था कि मेरी ग्रैंट फादर की किड़नी मुझे से मैच करेगी और ये सुनकर हमें बहुत जादा खुशी मिली मैं अपने ग्रैंट फादर को जितना भी शुक्रियादा करूं बहुत जादा कम है उन्होंने मेरे लिए जो भी किया वो कोई भी नहीं कर सकता थाइंट यू स्ब्सक्ट मेरी फैमिली ने मुझे बहुत जादा सपोर्ट किया मेरे साथ जो भी हुआ हैज घ्र्नी ट्राइंट के बारे में और kidney disease के बारे में आप सब के साथ share करना चाहती हूँ प्लीज अगर आप सब लोग मेरे transplant के बारे में जाना चाहते हैं तो प्लीज मुझे like कीजिए, support कीजिए और subscribe कीजिए और bell icon को दबाना मत भूलिए अगर इस वीडियो में कोई भी गलती हुई है प्लीज मुझे माफ कर दीजिए यह मेरा पहला वीडियो है और मैं कोई यूटूबर नहीं हूँ यह मुझे कुछ आइडिया भी नहीं है कि मैं कौन से वीडियो बनाऊं क्या बनाऊं अगर अब आप लोग मेरे kidney transplant के बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज मुझे कुमेंट कर दीजिए तांक यू सो मच